लॉकडाउन की स्थिति जो है वो तो है ये है, पर 15 साल से हमारा सरकार के कोई उपलब्ध नहीं मिला।
नमस्कार, live cities देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ राजेश। गरीबी जात और धर्म को देखकर नहीं आता। अभी हम मौजूद हैं बरहट प्रखंड के गुगुलडी गांव में। गुगुलडी गांव का वार्ड नंबर 1 है यह। हम आपको दिखा रहे हैं आज़ादी के लगभग 73 साल के बाद भी स्थिति यहाँ पर की क्या है, लोगों को क्या मिला। वोट की राजनीति ऐसी है कि आप वोट देंगे तो आपको घर मिलेगा, राशन मिलेगा। अगर आपने वोट नहीं दी है तो आपको वो भी कुछ नसीब नहीं होगा। हम दिखा रहे हैं एक घर के हालात को। फूस का घर है। अभी आंधी आया था 2 दिन पहले तो ये पूरा छप्पड़ भी उड़ गया था यहाँ का, और उसके बाद फिर से यहाँ पर लोगों ने किसी तरह से इसे संवारा है। हम दिखा रहे हैं इस घर के अंदर की स्थिति को। आप देख लीजिए अंदर की स्थिति, क्या स्थिति में लोग जी रहे हैं। लॉकडाउन की स्थिति है देश में। लॉकडाउन की स्थिति में भी यह परिवार अभाव में जी रहा है। न इसे राशन मिला, न ही कोई सहायता मिली। यहाँ तक कि आश्वासन के बाद भी इन्हें पक्के का मकान अब तक नसीब नहीं हुआ है। जबकि इस गांव को देखने के बाद, कई और घरों को देखने के बाद ये साफ दिखता है कि यहाँ पर जिन्हें पहले से घर जिनके पास मौजूद था उन्हें वो मकान तो मिल गए इंदिरा आवास के, लेकिन इस परिवार को आज तक घर नहीं मिल पाया है। किसी तरह से बेहाल ज़िंदगी जी रहा है यह परिवार। आपको दिखा दें कि यहाँ पर की स्थिति क्या है। घर में आप देख सकते हैं कि ये एक टीन का ये छोटा सा दरवाज़ा यहाँ पर लगाया गया है, मुख्य द्वार है ये। उसके बाद उस तरफ आप घर के पीछे तरफ देखें तो वहाँ दरवाज़ा भी नहीं है। काफ़ी अभाव में जी रहा है यह परिवार। जबकि यहाँ पर जब बात हमने की इन लोगों से तो इन लोगों ने साफ बताया कि अभी तक इन्हें लॉकडाउन की स्थिति में भी किसी तरह से गुजर बसर करना पड़ रहा है, ना कोई कहीं से सहायता मिल पाई है। आप देख सकते हैं एक बच्चा भी इस घर में है, विकलांग है।
उसकी स्थिति अच्छी नहीं है, सामान्य नहीं दिख रहा है वो बच्चा। उसका भी भार इस परिवार पर है, इसका बोझ भी लोग उठा रहे हैं, इस परिवार के वो लोग उठा रहे हैं। आपको यह भी बता दें कि यहाँ पर जो स्थिति बनी हुई है वो किसी भी हाल में सामान्य जीवन जीने वालों के लिए की स्थिति नहीं कही जा सकती है। हम बात करेंगे इस घर के कुछ लोगों से और जानना चाहेंगे उनके हालात और किस स्थिति में वे लोग यहाँ पर अपना जीवन यापन कर रहे हैं। क्या नाम हुआ आपका?
शंकर सिंह।
ये घर आपका हुआ?
जी।
क्या स्थिति है यहाँ पर? लॉकडाउन का स्थिति देश में चल रहा है, पूरा देश हालांकि परेशान है, तो परेशानी तो सबको होगी, लेकिन आपकी बात कर रहे हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि आपका घर एक बार अभी आंधी आया तो गिर चुका था, फिर आपने बताया कि यहाँ पर परेशानी ही परेशानी है। क्या क्या परेशानियाँ हो रही है?
अभी भूख मर रहे हैं सर, इधर उधर से खाना वाना खा रहे हैं।
कहाँ से खाना मिल रहा है आपको?
जी।
जीविका से लिए हैं, चावल मिला जीविका से।
अच्छा, तो लॉकडाउन में राशन कार्ड आपके पास है कि नहीं?
ना है सर।
नहीं सर, नहीं राशन है, नहीं आवास मिला है, नहीं जो है गैस वगैरह।
आपका नाम क्या हुआ?
सज्जन सिंह।
कहाँ घर हुआ आपका? कौन सा घर हुआ?
जी, हमारा ये हम बाबूजी के साथ हैं।
आप अपने पिताजी के साथ हैं।
जी
आप बताइए तो क्या स्थिति है, क्या क्या परेशानी है?
सर, आज़ादी से लेकर आज तक यहाँ जो भी प्रतिनिधि मुखिया बना है, कोई भी इस घर के बारे में ये अगल बगल में किसी पर ध्यान नहीं दिया है, घुमाता नहीं है।
आपका राशन कार्ड बना क्या? राशन कार्ड है आपके पास?
नहीं सर, नहीं सर, कुछ नहीं दिया है।
नहीं है। कितने परिवार यहाँ पर रहते हैं?
हम लोग पापा साथ 4-5 हैं और भैया भाभी अलग अलग हैं, वो 4 हैं, और चाचा हैं, उनका एक लड़का विकलांग है जो काम भी नहीं कर सकता है, वो भी मजदूरी करके ही कमाते खाते हैं, अकेला वृद्धा।
इंदिरा आवास की योजना चल रही है देश में, हर जगह इंदिरा आवास के तहत घर गरीबों को दिया जा रहा है, पक्का का मकान दिया जा रहा है। यहाँ पर क्या स्थिति है?
जी, इंदिरा आवास के लिए मैं BDO से साहब से बात किया था सर, तो उन्होंने आवास सहायक को भेज के यहाँ का जो है सो सर्वे करके ले गए हैं, पांडे जी थे, ये लमसम 1 महीना पहले।
कब ले गए हैं? अच्छा,
उसके बावजूद वो पांडे जी को भी बदली करा दिया गया और मेरा नाम भी उड़ा दिया गया हम लोग को,
आपका नाम उसमें से हटा दिया गया है, कैसे पता चला है आपको?
क्योंकि हम पता किए हैं अभी जो इंदिरा आवास आ रहा है टोला में, पता किए तो पहले तो जब सब पहले हम लोग का हुआ तो हम लोग का नहीं आके बल्कि दूसरा का आ रहा है, इसके पता चल रहा है।
तो सुना आपने, ये बता रहे थे कि आवेदन के बाद इंदिरा आवास का इन्हें दिया गया था इंदिरा आवास, लेकिन उसको भी ये बता रहे हैं अभी कि उसे कैंसिल कर दिया गया है, उसमें से नाम इनका हटा दिया गया। हम बात करेंगे घर की महिलाओं से भी और जानना चाहेंगे कि किस स्थिति में परिवार यह रह रहा है।
आज भी चूल्हा पर खाना बनाते हैं।
क्या आप इस घर, आपका क्या नाम हुआ, आपका घर हुआ ये ना?
हाँ, हमारा नाम शंकरी देवी।
अच्छा, क्या स्थिति है अभी? पूरा देश तो परेशान है, लॉकडाउन की स्थिति चल रही है।
लॉकडाउन की स्थिति जो है वो तो है ये है, पर 15 साल से हमारा सरकार के कोई उपलब्ध नहीं मिला, नहीं गैस मिला, नहीं कल मिला, नहीं कुछ नहीं मिला और ना घर द्वार मिला।
15 साल आज़ादी से लेकर आज तक।
जो भी है इसी तरह मजदूरी कर कर के बाल बच्चा लाते हैं, खाते हैं और यही पानी धूप में रहते हैं।
आप बता रहे हैं राशन कार्ड भी नहीं है, बहुत सा सहायता स्वयंसेवी संस्थाओं ने भी सहायता दी है, यहाँ सहायता कुछ मिला है क्या आप लोगों को दिए?
नहीं जीविका से मतलब हाँ 25 किलो करके चार हमारा बेटा बहू जो है उसको 25 किलो मिला और हमरा भी 25 किलो मिला और कुछ नहीं मिला।
ये जो अभी आप देख रहे हैं स्थिति, घर की परेशानी, खाने पीने का दिक्कत, ये कितना दिन से है?
ये तो जैसे कि अभी दिक्कत सब दिने है, मजदूर आदमी क्या करेगा, नहीं सर्विस है,
अभी लॉकडाउन में बढ़ गया है ये परेशानी।
बढ़ गया। जो कि सर्विस रहता, बड़े बिजनेस रहता तब ना सरकार।
तुम्हारा क्या नाम हुआ?
नीतू कुमारी।
पढ़ती हो?
यस।
किस क्लास में पढ़ती हो?
12 फाइनल की।
फाइनल का। क्या क्या परेशानी हो रही है तुम लोगों को घर में, पढ़ाई से लेकर के और भी घर में क्या क्या दिक्कतें हो रही है?
बहुत सारी सर।
क्या क्या जैसे खाने पीने का अभी कैसे इंतजाम, कहाँ से इंतजाम किया जाता है?
वही हमारे खाना में धुइयाँ में चूल्हा पर खाना बनाते हैं और क्या, गैस में नहीं मिला।
आज तक गैस नहीं मिला है। फूस का घर में
आपका, आप बताएंगे कितने आदमी का परिवार है आपका यहाँ पर?
हम 8 आदमी 10 आदमी का परिवार है सर।
ये आप लोगों को मतलब ये खाने पीने तक का अभी परेशानी हो रहा है ऐसा बताया जा रहा है, क्या क्या
बहुत परेशानी हो रहा है सर। धूप में गोठा सुखाते हैं तो खाना बनाते हैं चूल्हा पर, क्या करेंगे सर हम लोग।
दिक्कत?
लॉकडाउन के चलते बहुत परेशानी कर रहे हैं। इधर उधर से लाते हैं चावल तो खाना बनाते हैं। जीविका ग्रुप से 2 आदमी का चावल मिला है 25 किलो करके 50 किलो। कितना लड़ते झगड़ते उतना भी चावल लिए हैं सर। बोल रहे एक घर में 2 जीविका के ग्रुप चलाते हैं तो 2 ठोक नहीं मिलेगा, 1 ठोक देंगे तो हम क्या करेंगे सर। लड़ने लगे वहाँ पर जाके तो मिला है अभी 25 किलो चावल दिया है खाने के लिए, तो अभी चल रहा है किस तरह से।
तो सुना आपने, ये स्थिति है इस परिवार की, गरीबी से बेहाल है यह परिवार, परेशान है। नज़रें बहुत दूर तक जाती है लेकिन हर बार हर जगह अंधेरा ही दिखता है, कहीं पर कोई सहायता नहीं मिल रही है। गांव की राजनीति में पिस रहा है यह परिवार। राजनीति के तहत गांव में और लोगों को तो मकान मिल जा रहा है, राशन कार्ड बन जा रहा है, लेकिन इन लोगों को यह सब झेलना पड़ रहा है सिर्फ वोट की राजनीति को लेकर। उज्ज्वला योजना की भी हकीकत यहाँ पर आपको हम दिखा रहे हैं। इस घर में आप देख सकते हैं उज्ज्वला योजना यहाँ पर आते आते दम तोड़ दे रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि न गैस का चूल्हा है न सिलेंडर है, लकड़ी का चूल्हा जो पुराने ज़माने में चला करता था, वही यहाँ पर अभी भी महिलाएं इस्तेमाल कर रही हैं। धुआं से परेशान होकर खाना बनाती हैं। ये हाल है यहाँ का। हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त बरहट प्रखंड के प्रखंड विकास पदाधिकारी। हम इस संबंध में बात करेंगे उनसे और जानना चाहेंगे। सर, उस दुगुलडी गांव में सर एक परिवार ऐसा भी है जो बहुत परेशानी में जूझ रहा है। लॉकडाउन की स्थिति बनी हुई है। इस स्थिति में वो परिवार बहुत खराब स्थिति में रह रहा है। क्या किया जा रहा है सर इस तरह के परिवार के लिए?
हम लोग उसकी अभी स्थानीय स्तर पे हम लोग उसका जो है वो जांच करवाए हैं और वो सही में परिवार गरीब है और लॉकडाउन की स्थिति में थोड़ी प्रभावित और वो हुआ है। तो काम के लिए हम लोग ग्राम पंचायत को बोले हैं कि भाई उनको जो मनरेगा में काम चल रहा है उनको भी शामिल करिए। और रही बात राशन कार्ड की, तो राशन कार्ड का उनका जीविका के माध्यम से आवेदन आया है तो उसको हम लोग बनाने की प्रक्रिया में हैं। और बाकी जो आवास योजना का जो है उनका आवास भी उनका अच्छी स्थिति में नहीं है, तो अभी तो जो वर्तमान प्रायोरिटी लिस्ट है उसमें उनका नाम नहीं था। तो जैसे ही हम लोग का नया प्रायोरिटी लिस्ट बनने के काम शुरू होगी, उनका प्राथमिकता के तौर पे हम लोग सर्वप्रथम उनका नाम ऐड करा करके उनको आवास उपलब्ध कराया जाएगा।
उज्ज्वला योजना का सर हर जगह गरीबों को दिया जा रहा है गैस वगैरह, वहाँ पर वो भी नहीं है।
उज्ज्वला योजना की लिस्ट जहाँ तक हमें जानकारी है वो आती है सरकार विभाग के तरफ से, उस लिस्ट में शायद उनका नाम नहीं है। इसकी भी जानकारी हम अभी दे लेते हैं गैस एजेंसी से, और उसमें क्या प्रक्रिया होती है नाम ऐड करने की वो भी हम 1-2 दिन में हम उसको दिखवा लेते हैं।
लॉकडाउन की स्थिति जो है वो तो है ये है, पर 15 साल से हमारा सरकार के कोई उपलब्ध नहीं मिला।